हेलो दोस्तों, welcome to your channel. कैसे हैं आप लोग? दोस्तों 5.2 कोऑर्डिनेट हम coordinate geometry ऑलरेडी हम कंटिन्यू कर रहे हैं यहाँ पर, और 3, 4th और 5th question हमने ऑलरेडी ये पिछले वीडियो में ले चुके हैं। अगर नहीं देखे हैं आपने तो उसका मैं ऊपर आई बटन में लिंक दे दूंगा, तो वो भी वीडियो आप अच्छे से देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया हूँ। दोस्तों आज हम 6, 7 और 8 क्वेश्चन लेते हैं। चलिए इसको कोशिश करते हैं हम जल्द से जल्द इसको ख़त्म करने की और अच्छे से आपको एक्सप्लेनेशन करने की। तो दोस्तों आप पहली बार इस चैनल पे आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, लाइक भी करना और शेयर भी करना। और जिन जिन्होंने सब्सक्राइब करे उनका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद और thank you. तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा ये नया वीडियो। 6 क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 बहुत सिंपल है दोस्तों, बहुत ईजी है ये। Okay, find the coordinates of mid point. देखो मिड पॉइंट आए हैं यहाँ पर of the segment joining the point. यहाँ पर दो पॉइंट दिए हुए, इनके नाम नहीं है, हम एज्यूम करके इनको कोई भी नाम दे देंगे, ए और बी नाम दे देंगे। और मिड पॉइंट के फॉर्मूले के लिए एक्स कोऑर्डिनेट जब हम फाइंड करेंगे तो x1 plus x2 upon 2 हो जाएगा, और वाई कोऑर्डिनेट जब हम फाइंड करेंगे तो y1 upon y equal to y1 plus y2 upon 2 हो जाएगा। ठीक है, तो बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है। तो चलो हम इसको शुरू करते हैं। इस तरह से मैं शुरू करूँगा। यहाँ पर सबसे पहले मैं लिखूंगा यहाँ पर लेट, ओके, और जो पहला कोऑर्डिनेट पॉइंट है मैं इसको एज्यूम कर रहा हूँ ए 22, 20, और इसको हम अच्छे से नाम दे देंगे x1, y1 पहले कोऑर्डिनेट पॉइंट को, और दूसरे कोऑर्डिनेट पॉइंट को हम नाम दे देंगे 0, 16, ओके, और इसको नाम दे देंगे हम लोग x2, y2। ठीक है दोस्तों, बहुत सिंपल है, बहुत इजी है। अब जो मिड पॉइंट है हम उसको x और y assume कर लेते हैं। ओके, तो हम इस तरह से एज्यूम कर लेंगे। Let the coordinate, suppose A B लिखा मैंने, तो यहाँ पर मैं c assume कर लेता हूँ। ठीक है, तो हम लोग लिख सकते हैं let the coordinate of the mid point, let the coordinate of mid point, इस तरह से मैं लिख दूंगा इसको, of mid point be x comma y हम एज्यूम कर लेते हैं। ठीक है ना, ओके, तो इस तरह से लिख लेंगे। चलिए अब इसको हम शुरू करते हैं। मिड पॉइंट फॉर्मूले से हम ले लेंगे। सो देयरफॉर मैं लिखूंगा यहाँ पर बाय मिड पॉइंट फार्मूला। और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ईजी है दोस्तों, ये 2 मार्क्स के क्वेश्चन में आता ही है ये। Okay, so by mid point formula जब भी हम एक्स कोऑर्डिनेट फाइंड करेंगे तो एक्स कोऑर्डिनेट के लिए फार्मूला क्या हो जाएगा, x1 plus x2 upon 2 हो जाएगा। और इसी के आगे मैं वाई कोऑर्डिनेट भी सॉल्व कर लूँगा तो y1 plus y2 upon 2 हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए हम इसकी वैल्यू को पुट करते हैं। So x is equal to, देखो x1 क्या है यहाँ पर 22 है, सो 22 प्लस x2 क्या है 0 है अपॉन 2। चलिए पहले इसको हम सॉल्व कर लेंगे। सो ये 22 प्लस 0 22 अपॉन 2 हो जाएगा ये। ओके, तो जब भी मैं इसका डिवाइड करूँगा 2 से तो ये 2 1 ज़ा 2, 2 1 ज़ा 2, तो x का आंसर आ गया अपना ये 11। देखिए पहला आंसर कितना सिंपल आ गया अपने इजी तरीके से। चलो y coordinate के लिए y1 plus y2 क्या है, y1 20 है, y2 कितना है 16 है, अपॉन 2 लिख देंगे हम इसको। Okay, so y is equal to 20 plus 16 is 36 upon 2 लिख देंगे, और therefore y is equal to 2 1 ज़ा 2 और 2 8 ज़ा 16। ओके, ये टेबल में कट हो गए, 18 आ गया, तो ये y का आंसर भी आ गया। देखिए कितने सिंपल तरीके से 2 मिनट भी नहीं लगा है 2 मार्क्स लेने के लिए। और इस तरह से अगर और सिस्टमेटिक लिखना है आपको तो आप इधर आंसर में भी लिख दो। तो हम लिखेंगे यहाँ पर the coordinates of the mid point, इस तरह से लिख देंगे आप इसको दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से एकदम। Mid point of the segment, अब जो भी सेगमेंट ज्वाइनिंग है वो लिखना है तो लिख सकते हैं, of the segment joining, okay, are क्या है, x का आंसर 11, y का आंसर 18। तो इस तरह से आप इसको लिख देंगे। देखिए ना कितना सिंपल था। तो इसी तरह से आप इसको भी करेंगे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 ले लेते हैं हम यहाँ पर। ओके, टेक्स्ट बुक लेते हैं, बहुत सिंपल है दोस्तों, ये तो सेंट्रॉइड फार्मूला है। ओके, मुझे नहीं लगता ये बोर्ड के एग्जाम में आ सकता है, इतना सिंपल है ये। Find the centroid of the triangles whose vertices are given below. 3 question दिए हुए, तीनों को हम नाम दे देंगे A B C P Q R X Y Z, कुछ भी आपको नाम देना है दे सकते हैं। ओके, नहीं भी नाम दिए तो भी आप डायरेक्टली इसको कर सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए हम इसको भी ले लेते हैं। 7 का मैं फर्स्ट बीट लेता हूँ यहाँ पर, तो इस तरह से मैं लिख दूंगा यहाँ पर -7, 6। पहले मैं इसको गिवन में ले लेता हूँ 2, -2, ये क्वेश्चन लिख लेता हूँ मैं पहले 8, 5, ठीक है। लिखना है तो लिख सकते हैं हम इसको, ये गिवन है, हमने टेक्स्ट बुक में से ये क्वेश्चन लिख लिए। सेंट्रॉइड फार्मूला है, तो सेंट्रॉइड फार्मूला दोस्तों अपने को मालूम है, x जब हम कोऑर्डिनेट फाइंड करेंगे तो x1 plus x2 plus x3 upon 3, और y coordinate हम फाइंड करेंगे तो y1 plus y2 plus y3 upon 3 में हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए मैं इसको एज्यूम कर लेता हूँ। सो let इसको दे देता हूँ मैं नाम a -7, 6, okay, और इसको हम नाम दे देंगे सेम x1, y1, okay. फिर b coordinate ले लूँगा मैं 2, -2, इसी को भी हम नाम दे देंगे x2, y2, okay. और c coordinate जब मैं फाइंड करूँगा 8, 5, तो इसको भी हम नाम दे देंगे x3, y3। Centroid formula हमको रखना है, तो हम लिखेंगे यहाँ पर देयरफॉर बाय सेंट्रॉइड फार्मूला या बाय कोऑर्डिनेट्स ऑफ सेंट्रॉइड, ऐसा भी लिख सकते हैं दोस्तों। तो मैं लिखूंगा यहाँ पर बाय सेंट्रॉइड फार्मूला, ओके। तो हम सेंट्रॉइड फार्मूला लिख देंगे यहाँ पर। तो जब भी हम x find करेंगे तो फार्मूला क्या हो जाएगा, x1 plus x2 plus x3 upon में 3 लिखना है आपको। और या y coordinate जब हम फाइंड करेंगे तो y1 plus y2 plus y3 upon 3। देखिए दोस्तों कितना सिंपल है ये। ओके, चलिए वैल्यू पुट करेंगे ध्यान से।
x1 की वैल्यू -7 प्लस x2 की वैल्यू है अपने पास में 2 प्लस x3 की वैल्यू क्या है अपने पास में 8। ओके, और अपॉन में आप इसको 3 लिख देंगे। चलो पहले इसको सॉल्व कर लेंगे। Okay, so x is equal to, इस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। देखिए दोस्तों आप ये दो दो करके भी सॉल्व कर सकते हैं। -7 प्लस 2 ये -5 हो रहा है और ये +8 लिख दिया उसके आगे का मैंने, और 2 लिखा ये, और ये x is equal to, sorry 3 लिखना है, x is equal to minus into plus is minus, so 8 minus 5 is 3, और बड़े वैल्यू के साइन प्लस में तो आप लिख देंगे 3/3। ओके, ये 3 1 ज़ा 3 में कट हो गया, x का आंसर आ गया 1। देखिए पहला आंसर अपना आ गया। ओके, तो चलिए अब y coordinate हम फाइंड करेंगे। तो y1 क्या है अपने पास में 6 है, प्लस y2 क्या अपने पास में -2 है, और y3 क्या अपने पास में 5 है। ओके, अपॉन में 3 लिख देंगे आप। ये साइन को पहले सही करेंगे, 6 लिखेंगे, प्लस इंटू माइनस -2 लिखेंगे, प्लस 5 और अपॉन में 3 लिख देंगे। दोस्तों यहाँ पर भी 3 है। ओके, आदत हो गई वो 2 लिखने की। So y is equal to 6 minus 2 is 4, तो 4 प्लस 5 अपॉन में 3 लिख दो। Okay, so y is equal to 9 upon 3 और ये 3 3 ज़ा 9 में ये कट हो जा रहे हैं आपके, तो आप लिख देंगे y is equal to 3। तो ये दूसरा आंसर भी अपना आ गया। ठीक है ना, कितना इजी है। आपको सिस्टमेटिक लिखना है तो हम लिख सकते हैं आंसर में भी the coordinates, तो देयरफॉर the coordinates. दोस्तों मुझे एक आंसर में लिखना बहुत अच्छा लगता है क्योंकि प्रेजेंटेशन वाइज बहुत अच्छा दिखता है ये। So the coordinates of the centroid are 1, 3। ठीक है, तो ये अपना फर्स्ट बीट भी हो गया। चलिए अब सेकंड बीट पे जाते हैं। बहुत सिंपल है दोस्तों, आप लोग भी कर सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं कर रहा हूँ यहाँ पर। ओके, सेकंड बीट का भी मैं क्वेश्चन लिख लेता फटाफट टेक्स्ट बुक में से देख के। 3, -5, 4, 3, 11, -4। ओके, तो ये गिवन में सेंट्रॉइड फार्मूला यूज़ करना अपने को। तो सबसे पहले हम इसको नाम दे देंगे, मैं इसको गिवन में भी लिख देता हूँ सिस्टमेटिक। ओके, तो हम लिखेंगे यहाँ पर लेट ए कोऑर्डिनेट नाम दे देंगे हम लोग। चलो इसको 3, -5 और इसको आप लिख दो x1, y1। इसी तरह से b coordinate 4, 3, इनको भी आप नाम दे दीजिए x2, y2। और इसी तरह से c coordinate 11, -4 और इनको भी आप नाम दे देंगे x3, y3। देखिए ना कितना सिंपल है। Okay, so therefore by centroid formula लिख देंगे हम directly, by centroid formula. Okay, question में सेंट्रॉइड से फार्मूले से सॉल्व करना है। तो जब भी आप x coordinate find करेंगे तो x1 plus x2 plus x3, okay, upon में 3 लिख देंगे। और y coordinate हम फाइंड करेंगे तो y1 plus y2 plus y3 upon 3। इस तरह से एग्जाम में भी आप सॉल्व कर लेंगे दोस्तों। ओके, चलिए x is equal to x1 क्या 3 है, x2 क्या है 4 है और x3 क्या है 11 है, अपॉन में 3 लिख देंगे। ओके, तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। X is equal to 3 plus 4 7, 7 plus 11 is 18। So ये 18 अपॉन 3 हो जाएगा और ये 3 के टेबल में 18 को हम कट कर लेते हैं 3 6 में। So x is equal to 6। तो ये देखो पहला आंसर अपना आ गया। ठीक है, इसी तरह से y coordinate जब हम फाइंड करेंगे तो y1 की वैल्यू क्या है -5, प्लस y2 क्या है 3 है और प्लस y3 क्या है -4 है। इस तरह से मैं इसको ब्रैकेट में ले लेता हूँ और अपॉन में 3 लिख देता हूँ। ठीक है, so y is equal to -5 लिखेंगे आप, ओके, प्लस 3 लिखेंगे, प्लस इंटू माइनस -4 लिखेंगे और अपॉन में 3 लिख देंगे इसको। So therefore y is equal to, चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं हम लोग, ये हो जाएगा -2, -5 प्लस 3 -2 होगा और -4 उसके आगे का लिख दूंगा मैं। ओके, और ये 3 लिख देता हूँ मैं इसको। सो यहाँ पर भी y is equal to -6 upon 3। So ये 3 2 ज़ा 6 में कट हो जाएगा और इस तरह से y का आंसर भी आपका आ जाएगा -2। तो देखिए ना कितना सिंपल था ये। तो इस तरह से इसको भी हम सॉल्व कर लेंगे और आप आंसर में भी इसको अच्छे से लिख लेंगे। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट और हम आगे बढ़ते हैं थर्ड पे। चलिए थर्ड का भी बिट मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर। बहुत सिंपल है दोस्तों, आप खुद बोल रहे हैं सर हम खुद ट्राई कर सकते हैं, बहुत सिंपल है ये। 4, 7, 8, 4 और 7, 11, ये थर्ड बिट है। ओके, इसको हम गिवन में लिख लेंगे इस तरह से। चलिए, और अब इसको हम क्या करेंगे, एज्यूम करेंगे लेट ए जो कोऑर्डिनेट है इसको 4, 7, हम इसको नाम दे देंगे अच्छे से x1, y1। इसी तरह से b coordinate 8, 4, इसी को भी हम नाम दे देंगे x2, y2। और जो c coordinate है 7, 11, इसको भी हम नाम दे देंगे x3, y3। देखिए कितना सिंपल है। तो हम लिख देंगे नीचे डायरेक्टली बाय सेंट्रॉइड फार्मूला, अच्छे से लिखेंगे एकदम। जब भी आप मैथ्स करते हो दोस्तों एकदम पेशेंटली सॉल्व करना है, एग्जाम में सिली सिली मिस्टेक कभी कभी हो जाती है। Okay, so formula x1 plus x2 plus x3 upon 3 x coordinate के लिए, और y coordinate के लिए y1 plus y2 plus y3 upon में 3 लिख देंगे। ठीक है, तो चलिए x coordinate के लिए x1 क्या है 4 है, सो 4 प्लस 8 प्लस 7, ओके x3 7 है, अपॉन में 3 लिख देंगे। ओके, चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। X is equal to 12, 12 plus 7 is 19, so 19 upon 3। Table में नहीं जा रहे, इनको ऐसे ही रखेंगे हम लोग। और y coordinate के लिए y1 की वैल्यू 7 है, y2 4 है और y3 11 है, अपॉन में 3 लिख देंगे। So y is equal to 7 plus 4 is 11 plus 11 ओके, अपॉन में 3 लिख देंगे। सो यहाँ पर y is equal to 11 plus 11 22 upon 3। तो ये भी टेबल में नहीं जा रहे 22 3 के टेबल में, और ये भी 19 नहीं जा रहे 3 के टेबल में। तो ये अपना फाइनल आंसर थर्ड बिट का भी हो गया, ठीक है ना, कितना सिंपल है। ओके, तो चलिए हम नेक्स्ट पेज पे जाते हैं, पेज नंबर 116 पे, जहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर 8 है। तो ये भी हम ले लेंगे अच्छे से, क्वेश्चन नंबर 8 भी हम ट्राई करते हैं मिलके। तो ये भी बहुत सिंपल है, इसको भी हम ट्राई करते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 116 पे अब आ गए हम। अब यहाँ पर देखिए 5 क्वेश्चन रह गए, तो एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में चारों क्वेश्चन कवर कर लेते हैं। In a triangle G -4, -7, ठीक है। अब ये -4 -7 क्या है, ये अपना सेंट्रॉइड है, है ना, यानी कि अपनी कौन सी वैल्यू है, ये बीच की वैल्यू है अपने पास में ये, यानी कि एक्स और वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू है। ओके, और ये जो ए और बी है अपने पास, ये x1 y1 और x2 y2 है, और फाइंड करना है आपको कोऑर्डिनेट ऑफ सी। तो देखिए कितना सिंपल है, कोऑर्डिनेट ऑफ सी अपने पास इजीली अपने पास आ जाएगा यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर तीसरा कोऑर्डिनेट नहीं है अपने पास, x3 और y3, तो शायद वही आंसर अपने को निकालना होगा, ठीक है ना। तो चलिए हम इसको क्वेश्चन में गिवन में क्या क्या है मैं लिख लेता हूँ पहले। क्वेश्चन नंबर 8, ओके, तो क्या है अपने पास में यहाँ पर सबसे पहले हम लोग -14 यानी कि लेट, इस तरह से लिखूंगा मैं यहाँ पर, लेट ए कोऑर्डिनेट क्या है अपने पास में -14, -19, इसको हम नाम दे देंगे जैसे हम देते हैं x1, y1, और आपका जो b coordinate है उसको हम नाम दे देंगे 3, 5, ठीक है, और इसको इसी तरह से हम नाम दे देंगे x2, y2। Okay, अब यहाँ पर जो कोऑर्डिनेट है पॉइंट सी है वो अपने को फाइंड करना है, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा फिर से let the coordinate, okay, let the, अच्छा अपने पास जी भी है, तो जी यानी कि सेंट्रॉइड है अपने पास में ये, तो जी यहाँ पर मैं लिख दूंगा जी के अपने पास -4, -7 है। ओके, और ये अपने पास कौन सी वैल्यू है, x, y की वैल्यू है, ठीक है। ये नीचे मैं लिख दूंगा और यहाँ पर लिख देंगे हम लोग let the coordinates of point C, okay, of point C be x3, y3। तो ये वैल्यू अपने पास x3, y3 है। तो हम लोग लिखेंगे by centroid formula, by centroid formula इस तरह से हम लोग लिखेंगे यहाँ पर। ओके, तो x coordinate के लिए हम फार्मूला क्या बनेगा अपना, x1 plus x2 plus x3 upon में 3 लिख देंगे इधर, और बिल्कुल उसी के सामने y coordinate भी हम फाइंड करेंगे साइमल्टेनियसली, तो बहुत अच्छा हो जाता है ये। ओके, 3 लिख देंगे। चलिए x की वैल्यू क्या अपने पास में, देखो ये g की जो वैल्यू है, x की वैल्यू -4 है, तो आप लिख देंगे यहाँ पर -4 x के नीचे, और x1 x2 x3 ये लिख देंगे। तो x1 क्या है अपने पास में, ये x1 है दोस्तों, ओके, x1 के अपने पास -14 प्लस x2 के अपने पास 3 है और प्लस x3 तो अपने को निकालना है और अपॉन में ये 3 लिख देंगे, ठीक है ना। तो चलिए अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं हम लोग, लिखेंगे -4। अच्छा क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो बेटा अगर करना है तो, 4 3 ज़ा 12, सो ये -12 हो गया is equal to, अब ये -14 प्लस 3, ओके, तो ये -11 हो जा रहा और आप लिख दीजिए x3 यहाँ पर। ओके, अब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे दोस्तों तो क्या आएगा आंसर बोलिए, -1 आ सकता है। ओके, कंफ्यूज नहीं हुई बेटा, राइट। अपन क्या करेंगे, ये तीनों वैल्यू को एक लाइन में ले लो, -12, अब इक्वल टू किधर प्लस -11 है तो प्लस 11 हो जाएगा ये, और ये प्लस x3 है तो क्या हो जाएगा -x3 equal to 0 डाल दो। ओके, सॉल्व करने के लिए ईजी हो जाता है ये। अब ये माइनस, अब देखिए यहाँ पर -12 प्लस 11 क्या हो रहा है, -1 minus x3 equal to 0, so therefore -1 equal to जैसे आप लिखेंगे तो ये जो -x3 है क्या हो जाएगा, प्लस x3 हो जाएगा, यानी कि देयरफॉर x3 का आंसर क्या आ जाएगा आपका -1। ठीक है ना, समझ में आ रहा है अच्छे से। ओके, तो चलिए हम यहाँ पर भी y की वैल्यू क्या है यहाँ पर देखो -4 है जो g में है, -7 है ये is equal to, अब y1 की वैल्यू -19 प्लस y2 की वैल्यू 5 है और y3 अपने को निकाल लेना है और अपॉन में ये 3 लिख देंगे। ठीक है, इसको भी हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं। सो 7 3 is how much 21, तो हम यहाँ पर लिख देंगे इस तरह से 21 -21। अब ये -19 और प्लस 5 तो क्या हो रहा है, ये -14 हो रहा है और प्लस y3 लिख देंगे आप। Okay, minus into plus is minus, so 19 minus 5 is 14, बड़े वैल्यू की साइन देखो माइनस में तो मैंने माइनस। अब यहाँ पर भी मैं तीनों वैल्यू को एक लाइन में ले लेता हूँ दोस्तों, -21 लिखूंगा इक्वल टू इधर -14 है तो आप प्लस 14 लिख दीजिए और इधर प्लस y3 है तो आप लिख दीजिए minus y3 equal to 0 डाल दीजिए। ओके, अब देखिए -21 प्लस 14 कितना हो रहा है, ये -7 हो रहा है तो आप लिख दीजिए -7 minus y3 equal to 0, so therefore -7 लिखेंगे, जैसे इक्वल टू लिखेंगे माइनस y3 क्या हो जाएगा, ये प्लस y3 हो जाएगा, तो देयरफॉर यहाँ पर y3 का भी आंसर क्या आ गया आपका -7। देखिए ना कितना सिंपल है। I hope आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा मैं कैसे कर रहा हूँ इसको। आप आंसर में भी लिख दीजिए कि इसका कोऑर्डिनेट निकालना था अपने को, the coordinates of C, okay, of point C are -1, -7। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से अपने को करना था। देखिए कितना सिंपल है, कितना इजी है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ आप Zoya Maths Academy के साथ में बने रहो, ट्रस्ट करो ये चैनल को। मैं आपके लिए और भी आगे चल के बहुत अच्छे से मैं तैयारी कराऊंगा और जो जो हम मैथ्स करेंगे पेपर में भी और रिवाइज करेंगे वही सब आपको पेपर में भी पूरे क्वेश्चन दिखेंगे। ठीक है ना। So thank you very much, thanks for watching. Okay, so take care of yourself.